दोस्तों, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल नोटपैड में स्वागत है। आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम आपके लिए syllabus लेकर आए हैं क्लास नाइन्थ और टेंथ का science का syllabus, ठीक है, 2022 और 23 के सेशन के लिए, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से जो चैप्टर्स हैं उसमें से क्या-क्या topics जो हैं इस साल के syllabus में आ रहे हैं, ठीक है, और जो पेपर है और जो मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन है किस तरीके से है, ठीक है। तो यहाँ शुरू में जो कुछ बातें दी हुई है मैं आपको स्क्रॉल कर देता हूँ, आपको अगर पढ़ना है तो पढ़ लीजिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट बात आ गई यहाँ पे, ठीक है, ठीक है, जनरल इंस्ट्रक्शन जो दे रखे हैं कि आपका एक ही Annual Examination होगा, ठीक है, पूरे syllabus पे बेस्ड। जो syllabus मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा उस पे बेस्ड आपका एक ही एग्ज़ाम होगा 80 नंबर का, ठीक है। और जब 20 नंबर बचते हैं वो इंटरनल असेसमेंट के होंगे। इंटरनल असेसमेंट में पाँच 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 ऐसे चार जगह जो है डिस्ट्रीब्यूशन है। पहले जो 5 मार्क्स हैं आपके वो पीरियोडिक टेस्ट के बेस पे होंगे, ठीक है। आपका स्कूल जो है आपसे 3 पीरियोडिक टेस्ट लेगा, उसमें से जो 2 आपके बेस्ट टेस्ट होंगे जिसमें आपके बेस्ट मार्क्स आए होंगे उनका एवरेज करके जो है 5 में से आपको मार्क्स दिया जाएगा, ठीक है। फिर जो दूसरे 5 मार्क्स हैं वो आपको यहाँ पे जो चीज़ें लिख रखी हैं जैसे short test, quiz, oral test, project, या मतलब आपको कोई काम दिया जाएगा, जैसे कोई प्रोजेक्ट दिया जाएगा या पोस्टर दिया जाएगा या कोई प्रेजेंटेशन करने के लिए दी जाएगी, तो उसके आपके 5 मार्क्स, ठीक है। फिर जो 5 मार्क्स है वो आपके प्रैक्टिकल के हैं, ठीक है, प्रैक्टिकल और लैब में जो आपका वर्क होगा, ठीक है, प्रैक्टिकल की आपकी फाइल बनेगी उसके 5 मार्क्स हैं। फिर आपको एक पोर्टफोलियो बनाना होगा जो 5 मार्क्स का होगा। तो इस तरीके से जो इंटरनल असेसमेंट है वो 20 नंबर का है और जो Annual Exam होगा आपका वो 80 नंबर का होगा, ठीक है। अब पहले देख लेते हैं क्लास नाइन्थ का जो कोर्स स्ट्रक्चर है, ठीक है। यूनिट्स, 4 यूनिट्स है इसमें। Matter, its nature and behaviour ये 25 मार्क्स का है। Organisation in the living world ये 22 नंबर का। मोशन, फोर्स एंड वर्क ये 27 नंबर का। और फूड और फूड प्रोडक्शन ये 6 नंबर का, ठीक है। इन सबको कंबाइन करके 80 नंबर का हो रहा है, ठीक है। और इंटरनल असेसमेंट 20 नंबर का, तो टोटल जो हो जाएगा वो 100 नंबर, ठीक है। तो अब मैं इसमें दिखा दे रहा हूँ आपको, आप इसमें से देख लीजिए कौन कौन से जो topics है वो आपके आ रहे हैं, ठीक है। यूनिट 1 जो है मैटर, नेचर एंड बिहेवियर, उसमें क्या क्या चीज़ें हैं देख लीजिए। और यहाँ जो ब्रैकेट्स में लिखा गया आप उसको ध्यान दीजिए। जैसे यहाँ पे लिख रखा है नेचर ऑफ मैटर वाले में देख लीजिए, physical and chemical change excluding separating the components of a mixture. तो आपके बुक में जो लिख रखा है एक टॉपिक है इस तरीके से कि मिक्सचर के कंपोनेंट्स को किस तरीके से सेपरेट करेंगे, ठीक है। बहुत सारी जो है प्रोसेस बता रखे हैं तो उनको छोड़ के, ठीक है, तो यानी वो डिलीटेड है। तो जो ब्रैकेट्स में लिख रखे हैं उनको भी आप देख लीजिए कि वो डिलीटेड है, ठीक है।
ठीक है, फिर आता है the world of the living, theme है इसका, यूनिट का नाम क्या है, organisation in the living world. फिर आ रहा है सेल चैप्टर, इसमें सेल वाला जो चैप्टर है, ठीक है, कौन कौन से यहाँ पे Topics दिए हुए हैं वही आपको पढ़ना है। तो मेरा मानना यही है कि आप Topics को पढ़िए, ठीक है, आप चैप्टर डिलीटेड पोर्शन मत देखिए, आप Topics को पढ़िए, जो जो Topics है आप उसको अच्छे से कवर कर लीजिए, उस पर बेस्ड जो क्वेश्चन है उसको ट्राई कीजिए, ठीक है, क्योंकि अगर आप मार्क करने जाएंगे तो आगे पीछे Topics दे रखे हैं, ठीक है, बुक में ऐसे सेम टू सेम Topics नहीं है। फिर टिश्यूज़ वाले में देख लीजिए क्या है, structure and function of animal and plant tissues, और ब्रैकेट में क्या लिखा गया है, only four types of tissues in animals, animal में से ओनली चार तरह के टिश्यूज़ और प्लांट्स में मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट टिश्यूज़, यानी दो टिश्यूज़, ठीक है। तो जो ब्रैकेट में चीज़ें दी गई हैं वो भी इंपॉर्टेंट है, उनको आप ज़रूर फॉलो करें। थर्ड यूनिट क्या है, मोशन फोर्स एंड वर्क। तो मोशन चैप्टर में देख लीजिए कौन कौन से Topics हैं। फिर फोर्स एंड न्यूटन लॉज, ठीक है, वो दे रखा है। फिर ग्रेविटेशन में देख लीजिए, फ्लोटेशन, फिर वर्क एनर्जी एंड पावर। यहाँ पे क्या लिख रखा है, excluding commercial unit of energy, commercial unit जो है एनर्जी की किलोवाट आवर, उसको हटा के, ठीक है, यानी वो डिलीटेड है। और फिर साउंड। तो मेरा यही मानना है आप बस टॉपिक पढ़िए, जो जो Topics लिए गए दिखे गए हैं वही आप बुक में पढ़ लीजिए, ठीक है, बाकी जो बचता है वो डिलीटेड ही है, ठीक है। बुक में अगर आप मार्क करने जाएंगे तो आपको बहुत प्रॉब्लम होगी इसमें। फिर फूड प्रोडक्शन, इसमें देख लीजिए ये सब जो Topics दे रखे हैं ये सब आएंगे, ठीक है। फिर नोट फॉर द टीचर्स, ये कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे बताया गया है कि जो चैप्टर आपका फोर्टीन है एनसीईआरटी का, नेचुरल रिसोर्सेज, वो आपके पेपर में नहीं आएगा, ठीक है। हाँ, लेकिन ये इसमें लिखा गया है कि टीचर जो है बच्चों को कहे कि इस ये जो चैप्टर है इस पे बेस्ड पोर्टफोलियो बनाए, ठीक है, पोर्टफोलियो इस चैप्टर के कंसेप्ट पे बेस्ड बनाए, ठीक है। और ये चैप्टर पढ़ने के लिए अच्छा है आपके लिए, लेकिन ये आपका जो पेपर होगा Annual Exam अस्सी नंबर का उसमें नहीं आएगा, ठीक है। और इसके जो नंबर है वो पोर्टफोलियो में आपको इंटरनल असेसमेंट में दिए जाएंगे अगर आपको इसमें पोर्टफोलियो बनाने को कहा जाता है तो, ठीक है। फिर दूसरी बात क्या लिखी है यहाँ पे कि जो आपकी बुक है एनसीईआरटी की, उसमें आपने देखा होगा हर चैप्टर में देख लीजिए कुछ कुछ जगह पे बॉक्स में कुछ इन्फॉर्मेशन दी होती है, ठीक है, वो बस थोड़ी एडिशनल इन्फॉर्मेशन होती है ताकि बच्चों को नॉलेज जो है बच्चों की बढ़े। तो यहाँ पे क्या लिखा है कि वो जो बॉक्स में जो भी चीज़ें दी हुई हैं वो आपके पेपर में नहीं आएंगी, ठीक है, वो बस आपकी जानकारी के लिए, आप अगर पढ़ना चाहते हैं तो उसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। फिर प्रैक्टिकल्स कौन कौन से यहाँ पे आप देख लीजिए, list of practicals unit one में देख लीजिए तीन चीज़ें हैं। फिर यूनिट टू देख लीजिए, इसमें बहुत सारी चीज़ें दे रखी हैं। यूनिट थ्री, फिर यूनिट नहीं, यूनिट वन टू, फिर यूनिट वन है, ये देख लीजिए यूनिट टू। ये बताया गया कि कौन से यूनिट से ये सब जो है प्रैक्टिकल्स लिए गए हैं, ठीक है, ये सब देख लीजिए। प्रैक्टिकल आपका मैंने आपको बता दिया कि पाँच नंबर का होगा, ठीक है। आपको सारे नहीं करने, आपको इनमें से कुछ जो है आपके टीचर बोलेंगे वो करने के लिए, वही आपको करना होगा, ठीक है। फिर आता है course structure of class tenth, इसमें देख लीजिए पाँच यूनिट्स है। पहला क्या है, chemical substances nature and behaviour, यह है पच्चीस नंबर का। फिर सेकंड क्या है, वर्ल्ड ऑफ लिविंग, पच्चीस नंबर। थर्ड है नेचुरल फिनोमेना, बारह नंबर। फोर्थ है इफेक्ट्स ऑफ करंट, तेरह नंबर। और फिफ्थ है नेचुरल रिसोर्सेज, पाँच नंबर। इन सब का टोटल हो जाएगा अस्सी नंबर। बीस नंबर जो है टेंथ में भी वो आपको इंटरनल असेसमेंट का ही होंगे, तो टोटल आपका सौ नंबर। अब देख लीजिए कौन कौन सा जो syllabus है, कौन कौन से जो Topics हैं वो आपके Annual Exam में पूछे जाएंगे। यहाँ देख लीजिए केमिकल रिएक्शन वाला जो चैप्टर है उसमें से कौन कौन से Topics आ रहे हैं। सेकंड जो चैप्टर है एसिड बेसिस एंड सॉल्ट्स, यहाँ पे देख लीजिए ब्रैकेट में लिखा गया है definition relating to logarithm not required, ठीक है। जो पीएच स्केल है वो लॉग से रिलेटेड होती है, लॉगरिथम से, तो उसकी जो डेफिनेशन है वो रिक्वायर्ड नहीं है, वो आप आगे क्लास में पढ़ेंगे, इलेवेंथ में भी है वो, ठीक है। तो ये रिक्वायर्ड नहीं है यहाँ पे। फिर मेटल एंड नॉन मेटल्स, इसके जो Topics दे रखे हैं वो देख लीजिए। फिर कार्बन कंपाउंड्स, ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए ब्रैकेट दो तीन जगह है। फंक्शनल ग्रुप्स में देख लीजिए जो यहाँ पे लिखे गए हैं वही आपको पढ़ना है, halogens, alcohol, ketones, aldehydes, alkanes and alkynes, ठीक है। और यहाँ पे chemical properties of carbon compounds, इसमें आपको ये चार पढ़ने हैं, कंबशन, ऑक्सीडेशन, एडिशन और सब्सटीट्यूशन, ठीक है। फिर यहाँ पे एक और जगह है इथेनॉल एंड इथेनॉइक एसिड, इसकी बस आपको प्रॉपर्टी पढ़नी है और इसका यूज़ पढ़ना है, ठीक है। इसके अलावा अगर कुछ दिया हुआ है चैप्टर में इस टॉपिक के बारे में तो आपको नहीं पढ़ना, क्या पढ़ना है बस प्रॉपर्टी और यूज़। तो आप इससे बुक में मिला सकते हैं, लेकिन उसमें बहुत टाइम बर्बाद होगा, इसलिए मैं बोल रहा हूँ ये बस आप टॉपिक पढ़ लीजिएगा बुक में से जो जो इसमें बताए गए हैं। फिर यूनिट टू है वर्ल्ड ऑफ लिविंग, इसमें लाइफ प्रोसेसेस है, इसमें ये ये चैप्टर्स आ रहे हैं, ठीक है। वैसे तो बहुत बड़ा चैप्टर है, लेकिन देख लीजिए कम Topics इसमें लिखे गए हैं, यानी जो बाकी बच रहे हैं इसके अलावा वो डिलीटेड होंगे। फिर सेवन जो चैप्टर है control and coordination in animals and plants, ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए जो जो Topics दे रखे हैं। फिर एट्थ है रिप्रोडक्शन, उसमें जो Topics दे रखे हैं यहाँ देख लीजिए। फिर नाइन्थ है हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन, यहाँ पे जो Topics दे रखे हैं वो देख लीजिए। Topics एक्सक्लूडेड यानी कि जो टॉपिक डिलीट हो गए हैं वो देख लीजिए। Evolution, evolution and classification and evolution should not be equated with progress, ये जो Topics हैं ये तीन Topics ये डिलीट हो चुके हैं, ठीक है।
फिर यूनिट थ्री है हमारा नेचुरल फिनोमेना, ठीक है, जिसमें लाइट वाला चैप्टर आ जाता है, उसमें आप देख लीजिए लाइट, और इसके बाद एक और है इलेवन चैप्टर, ठीक है, human and and the colourful world, ऐसा चैप्टर है। तो उसमें कौन कौन से टॉपिक सारे यहाँ पे लिख दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे एक और एक जगह ब्रैकेट है, देख लीजिए, मिरर फार्मूला, मिरर फार्मूला जो है उसकी डेरिवेशन ज़रूरी नहीं है। फिर लेंस फार्मूला है, उसकी भी डेरिवेशन ज़रूरी नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट है, scattering of light, scattering of light जो है उसका एप्लीकेशन जो है डेली लाइफ में आपको पढ़ना है, किसको छोड़ के, colour of the sun at sunrise and sunset. ये क्वेश्चन पहले बहुत बार पूछा जाता था कि सनराइज और सनसेट के टाइम पे जो है सन का कलर इस तरीके का क्यों हो जाता है, ठीक है। तो ये जो है इस बार डिलीटेड है, ठीक है। इसमें स्कैटरिंग ऑफ लाइट ये सब जो टॉपिक्स है वो आते थे, ठीक है। तो होप आप जान गए होंगे कौन कौन से टॉपिक्स हैं वो इसमें डिलीट हो गए हैं। फिर यूनिट फोर है हमारा इफेक्ट्स ऑफ करंट, देख लीजिए ये जो सारे टॉपिक्स दे रखे हैं वो आ रहे हैं, ठीक है। इसके दो चैप्टर हैं, ट्वेल्व और थर्टीन, ट्वेल्व इलेक्ट्रिसिटी और thirteen magnetic effects of current. जो जो टॉपिक्स इसमें लिखे गए हैं बस वही आ रहे हैं, इसके अलावा अगर कोई है तो डिलीटेड है, ठीक है। फिर लास्ट हमारी यूनिट है नेचुरल रिसोर्सेज, फिर आवर इन्वायरमेंट है इसमें चैप्टर, और ये सारे जो टॉपिक्स हैं वो आ रहे हैं। फिर टेंथ वाले बच्चों के लिए भी कुछ नोट्स हैं टीचर्स के लिए, ठीक है, ये आप जान लेंगे तो अच्छा रहेगा कि जो आपका चैप्टर है चैप्टर सिक्सटीन एन का, मैनेजमेंट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, वो आपके Annual Exam जो है उसमें नहीं आएगा, ठीक है। सेम है जैसे क्लास नाइन्थ में फोर्टीन चैप्टर नहीं आ रहा था, वैसे ही क्लास टेंथ में सिक्सटीन चैप्टर नहीं आएगा, ठीक है। हाँ, लेकिन ये जो है आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, मतलब इसका काम जो है इस चैप्टर से रिलेटेड आपको पोर्टफोलियो में बनाने के लिए दिया जा सकता है, ठीक है। यानी पोर्टफोलियो में जो है इसका कंसेप्ट आ सकता है, लेकिन पेपर जो होगा आपका Annual Exam उसमें नहीं आएगा, ठीक है। और इसके जो मार्क्स होंगे पोर्टफोलियो के वो लगेंगे, मैंने आपको बताया था, ठीक है। इंटरनल असेसमेंट में इसके मार्क्स लगेंगे पाँच नंबर। सेम चीज़ यहाँ पे भी है सेकंड पॉइंट में कि जो एन सी ई आर टी की बुक में कुछ कुछ जगह बॉक्स में इंफॉर्मेशन दी हुई है वो जो है बस आपकी नॉलेज को बढ़ाने के लिए है, ठीक है। वो आपके एग्ज़ाम जो है Annual Exam होगा उसमें नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। फिर प्रैक्टिकल्स देख लीजिए कौन कौन सा है, और यहाँ साइड में बताया गया कि ये कौन से यूनिट्स हैं, पाँच यूनिट्स हैं, उसमें से किस यूनिट से हैं ये सारे प्रैक्टिकल्स, ठीक है। प्रैक्टिकल्स के लिए आपको कौन सी बुक प्रेफर करनी है वो भी यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। आप ये सब देख लीजिए पहले प्रैक्टिकल्स, उसके बाद मैं आपको वो दिखा देता हूँ।
प्रैक्टिकल भी आपको करना होगा, ठीक है, पाँच नंबर का है। फिर यहाँ पे प्रिस्क्राइब कर रखी है बुक, ये सभी जो बुक्स है इसमें से ही आपको करना है, ठीक है। तो होप आपने जो, और यहाँ पे कुछ और बातें भी दे रखी है वो भी आप देख लीजिए। question paper का डिज़ाइन जो है किस तरीके से है, नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग के बेस पे जो क्वेश्चन आएंगे वो फोर्टी सिक्स परसेंट आएंगे, ठीक है। फिर कॉन्सेप्ट जो आपने सीखा, जो आपने नॉलेज ली, उसके एप्लीकेशन पे बेस्ड बाईस परसेंट, और फिर एनालाइज, एनालाइज करने का, इवेल्युएट करने का, क्रिएट करने का बत्तीस परसेंट। तो इस तरीके से जो है आपका पेपर का डिज़ाइन होगा। पेपर का पैटर्न किस तरीके से होगा, कौन सा क्वेश्चन शॉर्ट आंसर वाला होगा, कौन कितने मार्क्स का, वो अभी तक नहीं बताया गया है। और जैसे ही आएगा, अभी शायद उसमें टाइम है क्योंकि अभी आपका एग्ज़ाम एक ही बार होगा, तो तब तक तो आ ही जाएगा, ठीक है। लेकिन ये किस तरीके से है, ठीक है, इसमें किस तरीके से जो पेपर का डिज़ाइन होगा, नॉलेज का कितना परसेंट है, कंसेप्ट का कितना परसेंट है, वो यहाँ पे बता दिया गया। तो होप आपने जो सारा सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई, कौन कौन से जो Topics हैं वो आ रहे हैं। ब्रैकेट में जो चीज़ें यहाँ दी हुई है उस पर ज़रूर ध्यान दे, ठीक है। उस ब्रैकेट में जो भी चीज़ें लिखी हुई है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इन Topics के अलावा अगर कोई टॉपिक आपकी बुक में बचता है यानी वो डिलीटेड है। तो होप आप सब जान गए होंगे कि कौन कौन से जो चैप्टर्स है उसमें कौन कौन से जो Topics हैं Science के लिए क्लास नाइन्थ और टेंथ में डिलीटेड है, और कौन कौन से जो प्रैक्टिकल्स है वो आपके करने हैं, ठीक है। आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you again and thanks for watching.